वॉइस चेक करिए। Good morning. ठीक है, स्टार्ट करते हैं। चलिए, लास्ट क्लास में हमने books of buyer और का हमने जनरल एंट्री पूरा कर लिया था, जो भी हमारे पास क्वेश्चन था। लास्ट क्लास का लेके चलते हैं क्या क्या कर लिया। लास्ट क्लास हमारा यहाँ ख़त्म हुआ था, हमने पीसी को डिस्चार्ज कर लिया था, ठीक है ना। और पीसी को डिस्चार्ज करने का मतलब हमने ये देख लिया था कि पीसी को क्या क्या पेमेंट देंगे। तो सर पीसी को क्या क्या पेमेंट देंगे, तो पीसी को जो पेमेंट देने वाले थे हम तीन चीजें देने वाले थे पीसी को। क्या क्या sir? Equity share capital, preference share capital और कैश। कैश क्या निकला था बताओगे? क्या क्वेश्चन में गिवन था या बैलेंसिंग फिगर? बिल्कुल सही, ये था हमारा बैलेंसिंग फिगर। नाउ अब हमें क्या करना है, अब हमें बैलेंस शीट बनाना है, क्योंकि एक बैलेंस शीट तो बना के दिखाऊंगा मैं कि कैसे बनेगा। इसके अंदर कुछ एक एडजस्टमेंट था जो कि पेंडिंग था मेरी तरफ से, उस एडजस्टमेंट की भी डिस्कशन करना है। सर कौन सा एडजस्टमेंट पेंडिंग है जिसपे क्वेश्चन मार्क लगाया है, ये सारा एडजस्टमेंट पहले हम देखेंगे और फिर हम आगे बैलेंस शीट की तरफ चलेंगे, ठीक है ना। तो चलिए पहले वाला, ये वाला एडजस्टमेंट साइड डन हो गया ना। अब हम बात करते हैं इस वाले एडजस्टमेंट की। तो ये एडजस्टमेंट भी बता दिया था कि दूसरे में डील होगा। ये है हमारा कॉमन डेट का, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, पहले हम कॉमन डेट, उसके बाद टू बी कंटिन्यू आगे जाएंगे। हमारा टॉपिक है कॉमन डेट। कॉमन सर ये क्या होता है कॉमन डेट? मान लीजिए हमारे पास दो है, एक मेहुल लिमिटेड एक राहुल लिमिटेड। मान लेते हैं एक आर लिमिटेड और एक एम लिमिटेड। चलो इसको हटाते नहीं तो फिर आप क्वेश्चन को सोचोगे। मैं कर लेता हूं एक्स लिमिटेड, एक्स लिमिटेड और एक है वाई लिमिटेड। क्या ये दो, दो दोनों कंपनी सेम है या अलग-अलग है? ये दोनों कंपनी बिल्कुल अलग-अलग है। ये कंपनी और ये कंपनी, ये दोनों कंपनी बिल्कुल अलग है, ठीक है ना। अब मान लेते हैं इस कंपनी का काम जो है, वर्क है, इस कंपनी का जो वर्क है ये एक किसान है, मान लेते हैं एक्स लिमिटेड का फार्मिंग का काम है, किसान है, और ये शुगर केन यानी गन्ने का, गन्ने की खेती है इसकी, ठीक है ना। तो सर जो एक्स लिमिटेड गन्ने की खेती कर रहा है, ये क्या करेगा गन्ने को, बताओ क्या कर सकते हैं? खुद खाएगा डेली? नहीं, क्या करेगा फिर? सेल करेगा। किसको सेल करेगा? कंपनी को। जो नॉर्मली हम खाते हैं या जूस पीते हैं तो वो तो एक या दो परसेंट होता है, एक परसेंट भी बहुत ज्यादा बोल दिया, वो तो बहुत थोड़ा सा मात्रा है। मेनली किसको सेल करते हैं? चीनी बनाने वाली कंपनी को। चीनी बनाने वाली कंपनी क्या करता है, इस गन्ने से पूरा फिल्टर करके चीनी बना के, चीनी और गुड़ और भी बहुत सारी चीजें बन जाती है, उसको क्या करती है, मार्केट में बेच देती है। इसके बाद ये कंपनी है, इसका काम है शुगर केन बनाने का, यानी ये चीनी बनाने वाली कंपनी है। सर अगर ये चीनी वाली बनाने वाली कंपनी है तो ये चीनी बनाती होगी, बिल्कुल सही। अब एक्स लिमिटेड जो है वो बेचती किसको है? वो बेच देती है इसको, इसी को बेचेगी। एक्स लिमिटेड का ना एक और काम है, कैटरिंग का भी काम है, मान लेते हैं। कैटरिंग का काम समझते हो? हाँ, कैटरिंग का जैसे आपने शादी वगैरह देखा होगा, पार्टी ऑर्गेनाइज करने का, तो एक हलवाई का काम समझो, सिंपल सी बात है, एक हलवाई का काम समझ लो।
एक हलवाई है। अब बताओ हलवाई को क्या चीनी की जरूरत पड़ेगी नहीं पड़ेगी? पड़ेगी, क्योंकि बहुत सारे स्वीट्स बना रहा है ये। इसी कंपनी के अंदर ये दो काम कर रहा है, एक तरफ ये गन्ना उगा रहा है, खेती कर रहा है, दूसरी तरफ एक इसका हलवाई का काम है, मिठाई वगैरह बेच रहा है। और वाई लिमिटेड का काम चीनी का है। एक्स लिमिटेड ने गन्ना उगाया और किसको बेच दिया जाके बताओ? इसने जाके सीधा बेच दिया वाई लिमिटेड को। मान लेते हैं पचास हजार रुपए का गन्ना बेचा वाई लिमिटेड को, समझे? अब हुआ क्या, इसको जब चीनी की जरूरत पड़ी एक्स लिमिटेड को, गन्ने की तो नहीं पड़ रही, चीनी की तो पड़ेगी ना, तो इसने सोचा कि मैं बाहर वालों से खरीदने से बेहतर है कि मैं क्या करूँ बताओ, जिसको मैं सप्लाई करता हूँ वहाँ से रेट कम भी मिलेगा और उससे मुझे क्या लेना है, पैसे तो लेने ही है। इसने इसको ही कॉन्ट्रैक्ट किया, कॉन्टैक्ट किया और कॉन्टैक्ट करने के बाद इसने इससे खरीद लिया तीस हजार रुपए का, तीस हजार रुपए का खरीद लिया, ठीक है। अब हम किसी एक कंपनी को सोचते हैं, हम बात करते हैं वाई लिमिटेड का, हमें वाई लिमिटेड के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचते हैं, पहले वाई लिमिटेड के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचते हैं। तो वाई लिमिटेड बोलेगा कि मेरा एक्स लिमिटेड डेटर है। कोई बता सकता है कि वाई लिमिटेड ऐसा क्यों कह रहा है, डेटर है, डेटर है तो कितने का है, कितने का? एक्स लिमिटेड ने कहा कि वाई लिमिटेड ने कहा कि एक्स लिमिटेड मेरा जो है वो डेटर है, मैंने इसको उधार माल बेचा हुआ है। क्या सही कह रहा है ये? बिल्कुल सही कह रहा है। और ये डील सारे उधार, तो कितने रुपए का डेटर है? तीस हजार का। थोड़ी देर बाद कहता है एक्स लिमिटेड, वाई लिमिटेड मेरा क्रेडिटर है। तो क्या वाई, सॉरी, वाई लिमिटेड कहता है कि एक्स लिमिटेड क्या है मेरा क्रेडिटर। मैं दोबारा रिपीट कर देता हूं, वाई लिमिटेड बोलता है कि एक्स मेरा डेटर है, मैंने इसको उधार माल बेचा है। थोड़ी देर बाद फिर से वाई लिमिटेड कहता है कि एक्स लिमिटेड मेरा क्रेडिटर है। तो क्या वाई लिमिटेड पागल है? यस, जो है वो एक्चुअल बता रहा है, एक्चुअल बता रहा है, क्योंकि इसने इसको सामान बेचा और इसी से खरीदा। तो वाई लिमिटेड जो अपनी बैलेंस शीट में, अपनी बैलेंस शीट में डेटर तो दिखा ही रहा होगा, और कितने का दिखा रहा होगा, और अपने बैलेंस शीट में क्या दिखा रहा होगा, क्रेडिटर भी कितने का।
तो एक कंपनी के अंदर सेम चीजें हैं, इसको बोलते हैं कॉमन डेट। अगर वाई लिमिटेड को हिसाब करना होगा, अगर वाई लिमिटेड को हिसाब करना होगा, किससे हिसाब करेगा ये? एक्स लिमिटेड से हिसाब करेगा। तो बताइए नेट में क्या होने वाला है? यानी वो कहेगा भाई देख तेरे से तीस लेने हैं, मेरे को पचास देने हैं, तो तेरे को और कितने देने रह जाएँगे? बीस। यानी कहना चाहते हो तीस हजार रुपए का सेटलमेंट हो जाएगा यहाँ। तो तीस का सेटलमेंट होगा तो क्यों ना मैं यहाँ पे तीस हजार रुपए क्या कर दूँ सर, तीस हजार रुपए क्यों ना यहाँ पे मैं माइनस कर दूँ, यानी कॉमन जो कि कॉमन अमाउंट है, और क्यों ना यहाँ पे भी माइनस कर दूँ कॉमन अमाउंट को। तो सर डेटर कितना बचा और ये कितना बचा? बीस। समझ में आई बात आपको? हमने सारी चीजें करी वाई लिमिटेड के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब एक बार हम एक्स लिमिटेड की भी तो बैलेंस शीट होगा सोच रहे हैं, ताकि मैं दोनों चीजें बोल के एक वर्ड बोल के मैं इसे खत्म करूँगा। तो सर ये भी बनाएगा बैलेंस शीट, बिल्कुल ये भी बनाएगा, ये बना रहा है बैलेंस शीट। जब ये बैलेंस शीट बना रहा होगा तो बैलेंस शीट में क्या एक्स लिमिटेड ने डेटर लिखा होगा? बिल्कुल लिखा होगा डेटर। कौन बताएगा एक्स लिमिटेड का डेटर बताओ क्या है? तो सिंपल सी बात है सर पचास हजार। और क्रेडिटर क्या है? क्रेडिटर सर तीस हजार। ये समझ में आ रही है बात आपको? तीस हजार है। अब अगर एक्स लिमिटेड हिसाब करने को बैठेगा तो बोलेगा भाई एक्स लिमिटेड अगर हिसाब करता है, फुल एंड फाइनल करता है, तो इसको और पैसे लेने ही मिलेंगे। कितने? बीस हजार। इसका मतलब माइनस कर दें दोनों साइड से, दोनों साइड से माइनस कर दें क्या? Common debt, common debt minus कर दें कितने? तीस हजार यहाँ से माइनस करें और माइनस यहाँ से फिर से कॉमन डेट कर दें कितने? तीस हजार रुपए माइनस कर दें। हिसाब दोनों की साइड से बैलेंस शीट बराबर। किसी को दोनों के बैलेंस शीट में कोई डाउट, कोई प्रॉब्लम नहीं। एक चीज नोटिस करना, दोनों तरफ में, दोनों तरफ में अमाउंट है एक तीस, अमाउंट है एक पचास। अगर कॉमन डेट हुआ, due to him, due from him, word ऐसे होता है कि डेटर इंक्लूड और क्रेडिटर इंक्लूड, अगर दोनों में कॉमन डेट हुआ तो हमें कंफ्यूज नहीं होना। देखो यहाँ पे भी तीस ही माइनस हो रहा है, इन दोनों में से लोअर कौन सा है? अगर इस पॉइंट से सोचे तो इन दोनों में से लोअर तीस, अगेन क्या माइनस हो रहा है? तीस। तो जब कॉमन डेट होता है तो जिस कंपनी का भी काम कर रहे हो, चाहे आप इस कंपनी का काम करिए चाहे इस कंपनी के लिए काम करिए, दोनों में से जो कम अमाउंट होगा उसे डेटर में से भी माइनस कर देंगे और क्रेडिटर से, क्योंकि सेटलमेंट तो कम अमाउंट हो सकता है, ज्यादा अमाउंट कभी भी सेटलमेंट नहीं हो सकता। समझ में आई बात आपको? कोई भी कंपनी हो, मैंने दोनों तरफ को प्रूफ करके इसलिए दिखाया।
अगर कोई बच्चा बोलता है सर मान लो डेटर साठ होता और क्रेडिटर तीस होता, तो भाई जो कम है वो करो। अगर क्रेडिटर साठ होता और डेटर बीस होता तो बीस करो, समझे बात? तो उसमें ये कॉन्सेप्ट मत लगाना, कुछ बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, सर डेटर तीस है क्रेडिटर पचास है, ऐसे करके सोच के कुछ कंफ्यूजन क्रिएट कर लेते हैं, तो वो बिल्कुल भी नहीं करना है। दोनों में से जो लोअर अमाउंट होगा दोनों साइड क्या हो जाएगा, माइनस। समझे बात? चलिए यहां पे एडजस्टमेंट में एक यही बात कह रहा था, sundry debtor of Rahul limited include पांच हजार रुपए ड्यू फ्रॉम मेहुल लिमिटेड। अब एक डेटर है, एक तो ये कॉमन डेट का हो गया। डेटर का मतलब है जब मैंने सामने वाली कंपनी को खरीदा, अब डेटर की कहता है कि राहुल लिमिटेड के जो बैलेंस शीट है यहां पे डेटर शो हो रहा होगा कितने का, पांच हजार का, और जो मेहुल लिमिटेड है, मेहुल लिमिटेड का क्रेडिटर शो हो रहा होगा कितने का। अब जब राहुल लिमिटेड इसको खरीद लेगा तो मेहुल लिमिटेड किसकी कंपनी मानी जाएगी, राहुल लिमिटेड की। ऐसे सिचुएशन में जब राहुल लिमिटेड का माना जाएगा तो राहुल लिमिटेड को पैसे लेने मेहुल लिमिटेड से जो कि है नहीं, तो इसका मतलब मेरा ही डेटर है और मेरा ही क्या बन गया वो क्रेडिटर। तो हम खुद खुद को ही बेच बेच रहे हैं अभी हम, और खुद से ही खरीद रहे हैं, कॉमन हो गया ना। तो जब ये बैलेंस शीट बनाएगा राहुल लिमिटेड अपनी, तो वो क्या करेगा, डेटर में से भी पांच हजार घटा देगा और अपने क्रेडिटर में से भी पांच हजार घटाएगा। सर क्रेडिटर में से क्यों पांच हजार घटाएगा, क्योंकि क्रेडिटर खरीद लिया ना उसने, क्रेडिटर भी तो इसी का होगा। तो एक जर्नल एंट्री अगर मैं बोलूं यहां पे कि क्या करेगा, तो ऐसे सिचुएशन में जर्नल एंट्री जो होगा वो होगा, मैं किसके बुक्स में बात कर रहा हूं, बायर की बुक चल रही है। बायर क्या करेगा, मैंने जर्नल एंट्री पीछे किया था ना, हम्म, मैंने बनाया था, सिर्फ पीसी निकाला, अभी जर्नल भी नहीं हुआ है ना, तो अभी जर्नल करेंगे तो सीक्वेंस से पता चल जाएगा, ठीक है ना। जर्नल तो किया नहीं, मुझे लगा मैंने जर्नल कर रखा है, तो सीक्वेंस से करेंगे। तीस हजार कहां से आया, ये मेरा एग्जाम्पल था तीस हजार रुपए, और उसी के हिसाब से बुक का क्वेश्चन नहीं है वो, ठीक है। तो चलिए अब जर्नल एंट्री हम एक एक करके कर लेते हैं पूरे बुक्स का, जिसके सब कुछ कवर हो जाएगा, बस आपको थोड़ा ध्यान रखना है। जर्नल एंट्री ये समझ में आ गया कॉमन डेट, ठीक है। इस क्वेश्चन में आए चाहे ना आए, पीछे आने वाले क्वेश्चन में तो ये सारी बातें आएंगी, जिसमें आपको अच्छा खासा ध्यान रखना है। तो जर्नल एंट्री तो करना है हमें। चलिए journal entry number one, business purchase का Business purchase account debit to liquidator. Sir amount कितने का होगा? अमाउंट यहाँ हमेशा आता है पीसी का, और आप ध्यान दें पीसी निकाला था कहाँ गया जी, आठ लाख छब्बीस हजार। तो पीसी निकाला था हमने आठ लाख छब्बीस हजार, ठीक है। एंट्री नंबर दो, सारे एसेट्स खरीद लें इसके। तो एसेट्स जब खरीदेंगे तो क्या क्या एसेट्स है इसके पास ये भी देख लेते हैं। ये देखिए इसके पास सारे एसेट्स हैं, और एसेट्स को अब किस वैल्यू पे लेना है, इस वैल्यू पे लेना है जो पीसी के अंदर कंसीडर किया गया है उस वैल्यू पे लेंगे, ठीक है ना। तो आपने नोटिंग अगर कर रखा है तो मुझे बताते जाइएगा। बिल्डिंग है, मशीनरी है, फर्नीचर है, ताकि मुझे बैक ना जाना पड़े। तो सबसे पहले है बिल्डिंग, बिल्डिंग अकाउंट डेबिट कितने रुपए का, चार लाख अस्सी हजार। वो कौन सा मार्केट वैल्यू है जो पीसी के अंदर था। उसके बाद मशीनरी, मशीनरी, मशीनरी डेबिट कितने का, एक लाख आठ हजार। इसके बाद फर्नीचर अकाउंट डेबिट कितने का, बारह हजार। इसके बाद गुडविल भी लिया था, गुडविल अकाउंट डेबिट कितने का, डेढ़ लाख। इसके बाद और इन्वेंट्री पिचासी हजार और डेटर, डेटर कितने का, एक लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ और other current assets, other current asset बयालीस हजार और लाइबिलिटी में आ जाए, क्या क्या है लाइबिलिटी में, क्रेडिटर फिफ्टी नाइन थाउजेंड। इसके बाद डिबेंचर नाइन परसेंट एक लाख रुपए। इसके बाद टू, अब इसमें माइनस भी कर दिया था हमने कॉमन वाला, हाँ, अदर करंट लाइबिलिटी छियालीस हजार रुपए। और अब लास्ट में लिखते हैं पीसी, और जो सर पीसी अमाउंट जो है जिसको परचेज कंसिडरेशन कहते हैं आठ लाख। अब कहीं ना कहीं तो डिफरेंस निकलेगा, चेक करते हैं कहाँ डिफरेंस है, फटाफट चेक करके बताइए। मैच हो रहा है दोनों साइड? तो सर दोनों साइड मैच हो गया। तो मैंने देखा, याद होगा मैंने तीन बातें बताई थी, जब हमारा कोई प्रॉफिट कोई लॉस नहीं होता मैच हो जाता है। एक बताया था प्रॉफिट होता है लेस, हाँ बैंक भी आएगा, बैंक बैलेंस भी है, तो लीजिए बैंक भी डाल देते हैं, बैंक डेबिट बी। और कुछ है? दोनों साइड मैच हो गया, चेक करिए आप, मैं भी एक बार क्रॉस वेरीफाई कर लूं। चार लाख अस्सी हजार, एक लाख आठ हजार, बारह हजार, डेढ़ लाख, पिचासी हजार, ये आ गया दस लाख पच्चीस हजार माइनस उनसठ हजार माइनस एक लाख माइनस चालीस हजार, तो दोनों साइड हो गया एकदम बराबर। तीसरी एंट्री क्या करते हैं बताओ? पीसी करते हैं डिस्चार्ज, पीसी डिस्चार्ज, पीसी डिस्चार्ज की बात चल रही है, है ना। तो चलिए पीसी डिस्चार्ज करते हैं। क्या करेंगे? लिक्विडेटर अकाउंट डेबिट टू, क्या क्या दिया था देख लेते हैं। आप देखिए क्या क्या दिया था, यहाँ दिया था ना हमने, तो इक्विटी प्रेफरेंस और कैश। तो इक्विटी शेयर कैपिटल टू कितने परसेंट प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, ये भी लिखना होगा। तो ट्वेल्व परसेंट प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, और ये प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है, और टू सिक्योरिटी प्रीमियम और टू कैश। सर ये twelve percent preference share Rahul limited का है ना, ये जो प्रेफरेंस शेयर यहाँ पे लिखेंगे वो वाला प्रेफरेंस शेयर लिखेंगे जिस कंपनी के अंदर हम जा रहे हैं, परसेंटेज वो होगा। तो देखिए आप यहाँ पे अगर हम देखें तो कहाँ गया, ये रहा। तो प्रेफरेंस शेयर हम जा रहे हैं किसके अंदर, इधर आ रहे हैं, इधर की साइड आ रहे हैं ना प्रेफरेंस शेयर में। तो इस कंपनी का था हमारा टेन परसेंट, जब इधर से इधर आ रहे हैं तो हमें मिलेगा ट्वेल्व, तो इसलिए मैंने वहां पे परसेंटेज टेन की जगह पे क्या बदल दिया, ट्वेल्व। तो जिस कंपनी में हम जाएंगे, जिस कंपनी में हम जाएंगे उसी कंपनी का परसेंटेज लेना है। अगर दस किया गड़बड़, गलत, ठीक है ना। तो इन छोटे छोटे पॉइंट्स को ध्यान रखना है।
चलिए इसके बाद इसको हम मैच करते हैं। टोटल था ये आठ लाख छब्बीस हजार, जिसमें से इक्विटी शेयर दिए थे हमने कितने, पांच लाख, सिक्योरिटी प्रीमियम भी था, तो कितने शेयर थे नंबर, चार लाख अस्सी हजार। अब कुछ बच्चों के माइंड में डाउट आ सकता है, इसलिए मैं यहाँ क्लियर कर दूं। सर पाँच छः ये है और ये बारह के हिसाब से है, है ना, बारह के हिसाब से किया था, तो सर बारह थोड़ी होता, फेस वैल्यू जाता है इक्विटी शेयर कैपिटल में, तो यानी दो का प्रीमियम है। तो नंबर कैसे पता चलेगा सर हमें? तो नंबर या तो यहाँ पे भी आपको पता चल रहा है, अगर आप बारह हटा के अगर करते हो काउंट तो नंबर पता चल जाता है, या फिर दूसरा ऑप्शन है पाँच लाख छिहत्तर का दिया है ना आपने, तो पाँच छिहत्तर को डिवाइड कर दो किससे, बारह से, तो आपको क्या पता चल जाएगा सर, नंबर पता चल जाएगा। तो नंबर कितने आ रहे हैं, अड़तालीस हजार। तो इक्विटी शेयर कैपिटल में क्या जाएगा, सिर्फ अड़तालीस हजार रुपये जाएगा। तो यहाँ पे जाएगा हमारा अड़तालीस हजार इंटू में टेन, यानी चार लाख। प्रेफरेंस शेयर प्रीमियम पे हमने डिस्चार्ज किया था, हमने ये नहीं कहा था कि मेरी कंपनी का भी आपको प्रीमियम पे मिलेगा। अगर मैं आपसे बोलूं कि तुम्हारे शेयर को मैं तुम्हारे पास दस रुपए, दस के बदले में बारह दे रहा हूं, तो प्रीमियम का कोई रोल नहीं है। लेकिन मैं कहता हूं कि तुम्हारी कंपनी का शेयर दस रुपए का है और मैं अपनी कंपनी का बारह में तुम्हें दूंगा, यानी जब मैं अपना सामान महंगा बेचेगा ना, जब अपना सामान महंगा बेचूंगा जब मैं, तब जाके प्रीमियम का रोल आएगा। इक्विटी में तो यही था ना, दस वाला मैंने अपना कितने का बेच दिया, लेकिन प्रेफरेंस शेयर में ऐसा नहीं बोला। प्रेफरेंस शेयर बोला तुम्हारा मैं महंगा ले रहा हूं लेकिन अपना मैं सेम वैल्यू पे दूंगा एट पार। देखिए क्वेश्चन में क्या कहता है, क्वेश्चन में कहता है कि भाई प्रेफरेंस शेयर की बात करते हैं, ये रहा फोर्थ पॉइंट, कहता है preference share holder Mehul limited, यानी मिहुल कौन है जो बिक रहा है, पेड टेन परसेंट प्रीमियम, हम तुम्हें दस परसेंट एक्स्ट्रा देंगे seller company by issue twelve percent preference share, हम अपनी कंपनी का देंगे लेकिन अपनी कंपनी वाला हम तुम्हें महंगा नहीं देंगे, अपनी कंपनी वाला एट पार। तो यहां प्रीमियम का कोई रोल नहीं होगा। समझने वाली बात है, बच्चे मिस्टेक करते हैं सर प्रीमियम प्रीमियम रट्टा मत लगाना। अगर मैं दोबारा बता रहा हूं, अगर मैं अपनी कंपनी का सामान तुम्हें प्रीमियम पे देने वाला हूं तो प्रीमियम की एंट्री करेंगे। अगर तुम्हारी कंपनी का सामान मैं प्रीमियम पे खरीद लूं तो क्या मतलब है, हमने एक्स्ट्रा पैसे दिए हैं, तो उसमें प्रीमियम की एंट्री कोई भी नहीं होगा। इक्विटी शेयर में क्या किया था मैंने, अपनी कंपनी का दस वाला शेयर तुम्हें कितने में बेचा, इसलिए मैं प्रीमियम की एंट्री कर रहा हूं। समझ में आई बात आपको? तो चलिए यहां पे सिक्योरिटी प्रेफरेंस शेयर कितने का बना था हमारा? दो लाख बीस हजार का। और सिक्योरिटी प्रीमियम निकालना है तो अड़तालीस हजार और दो का है छियानवे हजार। कैश में क्या आया था? तीस हजार। लो जी, ये जर्नल एंट्री हो गया। दो एंट्री कितने हो गए? तीन। चौथी एंट्री किसकी थी? Debenture discharge. क्या यहाँ पे हमने डिबेंचर डिस्चार्ज किया है? क्वेश्चन में बोला है, बिल्कुल। देखते हैं क्वेश्चन में क्या डिबेंचर डिस्चार्ज की बात कर रहा था ये। तो यहाँ पे डिबेंचर का डिस्चार्ज करने की कोई बात नहीं चल रही, कहीं भी बोला है हमने डिबेंचर होल्डर को इतना पे किया है। सिक्स पॉइंट में कह रहे हो, सिक्स पॉइंट कह रहे हो, ये कह रहा है कि investment of Rahul limited nine percent debenture Mehul limited हजार रुपए परचेज। तो ये अलग बात है थोड़ी सी। कहता है कि राहुल लिमिटेड ने उसकी कंपनी में डिबेंचर खरीद रखा था, कंपनी को खरीदने से पहले इन्वेस्टमेंट, लेकिन नाउ अब डिबेंचर का डिस्चार्ज की बात नहीं कहा। तो डिबेंचर को डिस्चार्ज की बात बोले चाहे ना बोले, आपने करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए एक बार इस एडजस्टमेंट को पढ़ के फिर डिबेंचर को पढ़ लेते हैं। कहता है राहुल लिमिटेड जो है ना, जो बायर कंपनी है, उसने मेहुल लिमिटेड के डिबेंचर खरीद रखे थे पहले ही, और कितने के खरीद रखे थे? फेस वैल्यू एक लाख का, और जबकि उसके अंदर उसने लगाए थे पिचानवे हजार। तो पहले तो ये कैंसिल करेगा, ये अपनी कंपनी का इन्वेस्टमेंट कैंसिल करेगा, और फिर उसकी कंपनी का डिबेंचर भी कैंसिल हो जाएगा, ठीक है ना। क्योंकि आप देखेंगे यहां पीसी में जो मैंने पीसी निकाला है, इसमें मैंने डिबेंचर भी लिखा है, देख रहे हो, इसमें डिबेंचर, तो एक लाख रुपए का डिबेंचर है ये, और टोटल इसके पास एक लाख का ही डिबेंचर है, और मैंने इस कंपनी में इन्वेस्ट भी एक लाख का ही किया था फेस वैल्यू, तो ये पूरा क्या हो जाएगा, ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाएगा, ठीक है ना। इसी डिबेंचर की बात चल रही है। लेकिन सर यहां पे दो लाख की बात होता तो क्या करते हम? तो ऐसे सिचुएशन में एक लाख तो कैंसिल करते हैं। कैसे कैंसिल करते? डिबेंचर को डेबिट करके और इन्वेस्टमेंट को क्रेडिट करके। बाकी का एक लाख रुपए का बिना बोले हम नए डिबेंचर दे देते अपनी कंपनी का। मैंने बताया था डिबेंचर के केस में कि भाई डिबेंचर होल्डर को तो हमें नया इशू करना पड़ेगा, क्वेश्चन बोले तो उसके हिसाब से, नहीं बोलता तो बस हमें करना होगा बिकने वाला कंपनी का debenture divided by buyer company का डिबेंचर, परसेंटेज जिसका जो होगा वो लिख के करेंगे, ठीक है ना। तो हालाँकि यहाँ पे नहीं है, इसे हटा देते हैं फिर। यानी इत्तफाकन देखो सिर्फ एक लाख रुपए का ही डिबेंचर आया यहाँ पे, और आपको पता है कि एक लाख का इन्वेस्टमेंट कर रखा है, तो पहले तो मैं भाई अपना इन्वेस्टमेंट भी कैंसिल करूँ और डिबेंचर, डिबेंचर खत्म करते हैं। नाइन परसेंट डिबेंचर, फेस वैल्यू पूरा खत्म हो जाएगा एक लाख रुपए। मैं अपना इन्वेस्टमेंट भी खत्म करूँगा, मैंने खरीदा कितने का था इन्वेस्टमेंट, पिचानवे का, और फिर मैं इन्वेस्टमेंट के बाद मेरा फायदा हो गया उसको कहाँ भेज दूँगा मैं, कैपिटल रिजर्व में, कितने का, पांच हजार रुपए का। कोई दिक्कत बताइए इसमें, ठीक है। कोई भी दूसरी एंट्री तो यहाँ निकल के आया नहीं, जो कि एक्सपेंस वाली बात तो थी नहीं पूरे में कहीं भी। एक एडजस्टमेंट बनता है कॉमन डेट वाला, जो मैं समझा रहा था, तो कॉमन डेट वाले भी यही जर्नल एंट्री करना है। तो कॉमन डेट में कितने रुपए का कॉमन डेट था क्वेश्चन में देख लेते हैं। तो क्वेश्चन में आप देखिएगा कॉमन डेट की बात करें तो ये रहा हमारा कॉमन डेट वाला। तो क्वेश्चन में कहता है पांच हजार रुपए का कॉमन डेट है। तो भाई किस कंपनी में था किस में नहीं था, ज्यादा दिमाग लगाने से अच्छा है मैं क्या कर दूं, क्रेडिटर डेबिट कर दूं, क्रेडिटर खत्म और क्या डेटर, डेटर भी खत्म, और पांच हजार रुपए कह रहा है तो पांच हजार रुपए से खत्म हो गया, दैट्स इट। यानी मैंने अपना डेटर खत्म किया तो इसलिए मैं डेटर क्रेडिट कर रहा हूं, क्योंकि अब मेरा हो चुका है क्रेडिटर, देख रहे हो अब ये मेरा क्रेडिटर है इस एंट्री के बाद, तो तुम्हारा तो है ही नहीं। तो मेरे क्रेडिटर मैंने ही खुद को उधार बेच रखा है, मैंने ही खुद खुद को खुद से उधार खरीदा भी है, तो उस पॉइंट को क्या करो यहाँ से एलिमिनेट कर दो। इसके अंदर अनरियलाइज्ड प्रॉफिट का भी पार्ट आएगा, हम वो देखेंगे अभी, ठीक है ना। अब इसके बाद क्या करेंगे बताओ, एक एडजस्टमेंट था amalgamation स्टैच्यूटरी रिजर्व वाला, क्वेश्चन में था ना लास्ट एडजस्टमेंट। लास्ट एडजस्टमेंट देखिए क्या कहता है, कहता है कि statutory reserve are to be maintain two year more. नहीं भी बोलता, हमें पता चल गया था स्टैच्यूटरी रिजर्व है, तो इसकी एंट्री हम करेंगे ही करेंगे। सर इसकी एंट्री क्या होगा, Amalgamation, amalgamation adjustment account, amalgamation adjustment account debit to statutory reserve, कितने रुपए का है बताओ? हाँ सर दस हजार का, ये एंट्री कर दिया। तो लो जी हमने बायर का बुक्स ऑफ अकाउंट पूरा क्या करा, अच्छा यहाँ पे जो है पाँच हजार ना, हाँ देखो अब कैपिटल रिजर्व वहाँ से तो नहीं निकला लेकिन यहाँ से निकल गया, इसको सेट ऑफ करना पड़ेगा क्योंकि हमारे पास गुडविल भी है, तो जो कम अमाउंट होता है हमेशा उसी को सेट करते हैं हम, सेट ऑफ करते हैं। तो दस हजार हमारा कैपिटल, पाँच हजार कैपिटल रिजर्व है, तो कैपिटल रिजर्व के केस में हम क्या करेंगे, डेबिट कर देंगे और गुडविल को क्या करेंगे, क्रेडिट। तो एक और एंट्री कर देते हैं, कैपिटल रिजर्व डेबिट और टू, आपने पूरा फेयर करके लिखना है ये पाँच हजार और अब बैलेंस शीट बनाऊँगा ना तो और क्लियरिटी आ जाएगा कि कौन से अमाउंट को हम जोड़ रहे हैं, कौन से अमाउंट को घटा रहे हैं, तो उससे और ज़्यादा क्लियरिटी आ जाएगी हमें। बुक्स ही खत्म हो गया। नोटिंग के लिए हर क्लास के अंदर मैं भेज देता हूँ, जैसे कि मैं लिख भी देता हूँ, चलो जो ये क्लास नंबर है जो आपके उसमें डला होगा, क्लास नंबर है ये छः, तो जीरो सिक्स के नाम से फोल्डर और उसके अंदर मिलेगा। और जो मैं पीडीएफ भेजूँगा ना आपके फोल्डर में क्लास नोट वाला, वो याद रखना पहली क्लास से लेके एंड क्लास तक होगा, पहली क्लास से लेके एंड क्लास। तो आपको कौन सी क्लास नोट कर लेनी है, सिर्फ छः क्लास उठाया और उसको देख लेना, समझे बात आप। पुरानी भी आपके पास हर डेली अपडेट करता रहूँगा मैं। आ जाते हैं अब बैलेंस शीट पे। चल बैलेंस शीट में क्या क्या चीज़ें बनती है, दो चीज़ें, नोट्स टू अकाउंट्स और क्या हो गया, नोट्स टू अकाउंट्स और चलिए इसका नाम दे देते हैं नोट्स और इसका नाम दे देते हैं अमाउंट। तो देखो एक क्लास में तो मैंने बैलेंस शीट का नोट बना के दिखाया ही है, किस किस का नोट बनेगा नहीं बनेगा बना लोगे। मेरे लिए जो यहाँ पे एडजस्ट हो सकता है वो मैं करके दिखाता जाऊंगा, ठीक है ना। तो अब जो बैलेंस शीट उठाना है, हमारी वाली बैलेंस शीट उठानी है, यानी राहुल लिमिटेड की बैलेंस शीट। और ये बैलेंस शीट जो बनेगा वो बनेगा भी किसका, आर लिमिटेड का जो होगा, ठीक है ना। बैलेंस शीट का फॉर्मेट वही है जो फाइनल अकाउंट में आप लोगों को सिखाया हुआ है पहले, बिल्कुल सेम। अभी मैं बैलेंस शीट सिर्फ अमाउंट के पॉइंट ऑफ व्यू से तैयार करके दिखा रहा हूँ, बाकी formatting, balance sheet, equity and liability, point number one two three, वो सारी बातें वही फॉलो करना है जो कि आपने सीखा है किसमें, financial statement of the company के अंदर, ठीक है। तो पहली बात, सबसे पहले पॉइंट नंबर वन, इक्विटी, थोड़ा शॉर्ट फॉर्म भी यूज करूंगा, एंड लाइबिलिटी, इसके अंदर आ जाते हैं। इसके अंदर क्या आएगा पहले, first point share holder fund. Share holder fund की बात करें तो इसके अंदर आ जाएगा हमारा ए पार्ट शेयर कैपिटल और B part reserve and surplus, ठीक है। चलिए नोट बना लेते हैं हम। शेयर कैपिटल की नोट्स की बात करते हैं तो सर शेयर कैपिटल का जो नोट होगा, सबसे पहले equity share capital. Sir equity share capital की बात करें तो हमारी कंपनी वाली पहले चेक तो करो, जो हमारी वाली है पहले वो तो चेक करेंगे हम। तो हमारी वाली कितने की है आपका, हमारे वाली की बात से मतलब मैं समझाऊं तो हमारे बैलेंस शीट में आ जाओ, देख रहे हो हमारी वाली तो ये है ना पाँच लाख यानी पचास हजार रुपये, प्लस उसको भी कुछ दिए थे अड़तालीस हजार, याद होगा ना मैंने निकाला था ना, उसको भी दे रहे हैं हम अड़तालीस हजार। तो टोटल कितने शेयर हो गए, टोटल शेयर की बात करें हम तो टोटल शेयर सर हो जाएगा पचास तो मेरे पास था और प्लस अड़तालीस, और टोटल शेयर जो है वो दस रुपए का है, तो इसका मतलब शेयर कैपिटल में आ जाएगा नौ लाख। ये तो इक्विटी है सर। अब आ जाते हैं प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, हमारा कितना था वो प्लस उसको कितने का दिया, तो हमारा कितने का था, तीन लाख का, और प्लस उसको कितने का दिया? दो लाख। तो सर ये जो प्रेफरेंस शेयर होगा वो प्रेफरेंस शेयर हो जाएगा पांच लाख, और तो इक्विटी शेयर कैपिटल में कुछ नहीं आता, टोटल कर देते हैं नौ पाँच चौदह पंद्रह लाख, तो पंद्रह लाख रुपए का टोटल इक्विटी शेयर कैपिटल है, जो कि हम नोट नंबर यहाँ लिखेंगे वन, और यहाँ भी लिख देते हैं वन, और यहाँ पहुंच गया हमारा। कोई दिक्कत है, कोई परेशानी यहाँ तक? रिजर्व एंड सरप्लस, इसका भी इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं बना देता हूँ। रिजर्व एंड सरप्लस का note. Sir reserve and surplus में क्या क्या है देख लेते हैं। रिजर्व एंड सरप्लस, सबसे पहले अपनी कंपनी का रिजर्व है, दूसरे की देखना ही नहीं है, सिर्फ अपनी कंपनी का, दूसरे का एक ही चीज देखना है। या तो देखना है हमें amalgamation एडजस्टमेंट रिजर्व यानी स्टैच्यूटरी रिजर्व दूसरे कंपनी का हमारे में जुड़ेगा, और दूसरी कंपनी का कुछ भी नहीं होगा। हमारी कंपनी का रिजर्व और हमारी कंपनी की जनरल एंट्री से अगर कोई रिजर्व वगैरह कैपिटल रिजर्व निकल के आ रहा है तो वो, तो हमारी कंपनी का रिजर्व है क्या है बताइए बैलेंस शीट में देख के। रिजर्व है हमारी कंपनी का कितने का, और क्या है बताइए? सरप्लस, सरप्लस है हमारा पचास हजार, हमारी कंपनी का है ना, हमारी कंपनी का मतलब आर लिमिटेड से है। और क्या है? Statutory reserve. Sir statutory reserve के केस में दोनों लेना है, उसका भी ले लेंगे अपना भी ले लेंगे, नहीं तो छोड़ो उसका, हम अपने जनरल एंट्री से उठा लेंगे। हमारी कंपनी का कितना है? बीस हजार है, प्लस जनरल एंट्री में भी था एक, जो कि देखिए हमने करा था क्रिएट, यानी क्रिएट किया हुआ है, तो दस हजार ये भी क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा, तो टोटल आ गए तीस हजार रुपए, ठीक है ना। क्या और कोई रिजर्व हमारी जनरल एंट्री में चेक करते हैं, चेक करते हैं, चेक करते हैं, सर है, है रिजर्व, लेकिन ये तो कैंसिल हो गया तो ये तो जाएगा नहीं। और कुछ है कि बिल्कुल एक सिक्योरिटी प्रीमियम भी है नौ लाख साठ हजार, सॉरी छियानवे हजार, इसको भी ऐड कर देंगे, इसको भी ऐड कर देंगे, सिक्योरिटी प्रीमियम छियानवे हजार। और कुछ भी नहीं है तो सो that यहां पे क्या होगा, कितने, दो लाख छिहत्तर हजार रुपए। सबसे मुश्किल दो ही चीजें रहती है, बाकी तो सब छोटी छोटी चीजें मैं इसी के अंदर एडजस्ट कर दूंगा। दो लाख देखो दो क्लासेस में लिया है मैंने इसको करने के लिए, तो मैं धीरे धीरे बिल्कुल स्लोली स्लोली मैं लेके चल रहा हूँ, यहाँ पे भगा नहीं रहा मैं। यहाँ पे आपको अगर ये बेसिक पार्ट्स पता चल जाता है ना, हाँ ये बायर की एंट्री है, ये ये एंट्री लिक्विडेटर, ये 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 माइंड में एक बार एंट्री याद हो गया, बस वहाँ से क्वेश्चन में देखना है, पुट करना है आपने, ठीक है ना। क्वेश्चन है सर एक बार डिबेंचर वाली एंट्री बता दो। डिबेंचर वाली एंट्री ठीक है, अभी देखते हैं, पहले मैं एक बार बैलेंस शीट प्रिपेयर कर लेता हूँ, फिर मैं दोबारा एक बार पूरा रिपीट कर दूँगा, ठीक है। सर आपने कैश में थर्टी थाउजेंड क्यों लिया, मिहिर लिमिटेड का तो बीस है। कैश में थर्टी इसलिए लिया है मैंने, डिफरेंस बैलेंसिंग फिगर था जो हम उसे देंगे। मिहुल वाला कैश तो अलग से लिया हुआ है, वो भी मैं बातें बताऊँगा, मैंने पढ़ लिया आप लोगों का कमेंट। पहले मैं एक बार बैलेंस शीट प्रिपेयर कर लूँ, ठीक है। इसके बाद हम आ जाते हैं टू पे। सर टू क्या होगा, नॉन करंट लाइबिलिटी। और सर नॉन करंट लाइबिलिटी में तो एक ही बातें आ सकती है, डिबेंचर। और हमारी कंपनी का डिबेंचर कितने परसेंट था, टेन परसेंट, नाइन परसेंट डिबेंचर। अब नाइन परसेंट डिबेंचर में अपनी कंपनी का देखेंगे, दूसरी कंपनी का भी इसमें आता लेकिन दूसरी का बचा ही नहीं है ना, तो कितने का डिबेंचर आएगा, हमारी कंपनी का डेढ़ लाख है, क्या उसमें से कोई डिबेंचर कॉमनली कैंसिल भी हुआ है, ये भी चेक करना है, ठीक है ना। देखिए डिबेंचर कोई भी मेरा डिबेंचर यहाँ डेबिट हो रहा है, ये हो रहा है, ये तो उसकी कंपनी का है, हमारी कंपनी का तो था ही नहीं, वो तो कैंसिल ही हो गया। तो इसका मतलब अगर मैं बैलेंस शीट में जाके देखूँ तो हमारी कंपनी का सिर्फ डिबेंचर की बात करते हैं लॉन्ग टर्म, तो हमारी कंपनी में क्या है डेढ़ लाख, और जो इसकी कंपनी का डेढ़ लाख वो तो सारा क्या हो चुका है, कैंसिल हो चुका है, है ना, वो सारा क्या हो चुका है, कैंसिल। तो मैं अपनी कंपनी का डिबेंचर ले लूँ। अगर उस कंपनी का ऐसा कुछ सिचुएशन नहीं होता कि उसका कॉमन है या लेना देना है, तो मैं वो भी डेढ़ लाख ये भी डेढ़ लाख, कितने ले लेता टोटल, तीन लाख। उस डेढ़ लाख की एक एंट्री भी हमें शो हो रहा होता फिर। तो चलिए डिबेंचर की बात करते हैं, डेढ़ लाख रुपए का, इसके लिए कोई नोट बनाने की कोई जरूरत नहीं है। Number three, number three current liability, इसके अंदर क्या क्या पार्ट है वो सारी चीजें देख लेंगे। क्या क्या है, क्रेडिटर, कितने का क्रेडिटर पहले अपनी चेक करो। एक लाख, बताइए, एक लाख का। अब उसकी कंपनी को भी क्रेडिटर को मिलाएंगे तो उसकी कंपनी का क्रेडिटर कितने का है? 59। कट करके बता रहे हो आप, टोटल लो। देखो ऐसे लेते हैं, मैं कर नहीं रहा लेकिन फिर भी मैं बता देता हूं। जर्नल एंट्री पे आ जाते हैं। ये देखिए, उसकी कंपनी का क्रेडिटर 59 और फिर पांच का कैंसिल। समझ रहे हो बात को? कैंसिल भी किया था ना पांच का, याद है ना? तो अल्टीमेटली उसकी कंपनी का क्रेडिटर तो था और पांच का मैंने कैंसिल भी कर दिया था, तो हमारे पास जो क्रेडिटर जुड़ने वाला है वो 59 तो नहीं जुड़ेगा। कितने जुड़ेंगे? 54। तो यहां पे प्लस करने जा रहा हूं मैं 54। किसी को दिक्कत? तो एक लाख, और ये सारी बातें आपने नोट में लिखनी है। और क्या है लाइबिलिटी में? अदर करंट लाइबिलिटी कितने का? साठ हजार मेरा, चालीस हजार, इसमें कोई बदलाव हुआ ही नहीं, तो देखो ये पूरा ही लेने जा रहा हूं और ये आ जाएगा हमारा टोटल। सर टोटल कितने का आ जाएगा बाद में देख लेंगे, ठीक है। चलिए हम बैलेंस शीट पे और आगे लेके चलते हैं, ठीक है। अब हमें बनाना है asset. Part number two, asset. Assets के अंदर क्या आएगा हमारा? एसेट्स में सबसे पहला पार्ट क्या आता है हमारा? यहां पे आएगा point property non current assets, है ना। तो one part non current asset, और इसके अंदर आ जाएगा हमारा A part property plant equipment. Sir ये ए एस टेन है, ए एस टेन की बातें हैं ये, जो कि बदल गया थोड़ा सा और बदला हुआ ही कर रहे हैं, हमें नहीं पता, हमें नहीं जानना कि पीछे क्या था, ठीक है ना। तो पीपीई हमारा आएगा, पीपीई में फिक्स एसेट्स, तो मेरे पास स्पेस नहीं है तो इसके लिए इसके लिए भी नोट बना लेते हैं तीन। तो सर फिक्स एसेट्स का नोट बनाते हैं यहाँ। पीपीई के लिए हम नोट बनाने जा रहे हैं नंबर थ्री। तो चलिए बताइए पीपीई में नोट किस किस का रहेगा। पहले अपनी कंपनी का देख लेंगे। बिल्डिंग, बिल्डिंग, कितने रुपए का? तीन लाख का। और मशीनरी एक लाख और फर्नीचर, ये अपनी कंपनी का बता रहे हो ना, बीस हजार। और अब इसमें दूसरी कंपनी का भी जोड़ते हैं तो कितने का जुड़ेगा? फोर पॉइंट एट लाख और एक लाख आठ हजार। जो हमने खरीदा है, जो हमने खरीदा है आपको याद होगा, ये जनरल एंट्री में देख रहे हो, ये चार अस्सी एक आठ बारह हजार, गुडविल भी आ जाएगा डेढ़ लाख का, लेकिन गुडविल तो कैंसिल भी हुआ है हमारा, तो गुडविल पता है कितने का जोड़ेंगे हम? एक लाख था और पाँच हजार का क्या हो गया कैंसिल, तो एक लाख डेढ़ लाख में से एक पैंतालीस आएगा, ठीक है ना। तो चलिए फर्नीचर कितने का? बारह हजार, ठीक है। इसको थोड़ा सा साइज में, चलिए, और इसके बाद क्या है, और तो कुछ है नहीं, टोटल कर लेते हैं, शॉर्ट में लिखूंगा कितने, सेवन पॉइंट एट, टू पॉइंट जीरो एट और बत्तीस हजार, दस लाख। तो थोड़ा देखो स्पेस एडजस्टमेंट हो नहीं पाया मेरे से, करूँगा टाइम जाएगा अननेसेसरी, तो मैंने इधर करके दिखा दिया, समझ में आ जाएगा। थोड़ा मैं छोटा कर दूं और पूरे शीट को ही मैं कर देता हूं सो that आपको दिख जाएगा, हाँ प्रॉपर विजुअल है, ठीक है। दस लाख बीस हजार, तो हमने यहाँ पे लिख दिया दस लाख बीस हजार, ठीक है। अब गुडविल की बात आएगी, गुडविल क्या है, इंटेंजिबल एसेट्स, उसके लिए नोट बनाने की कोई आवश्यकता है नहीं क्योंकि एक ही अमाउंट था। तो intangible assets B part, B part, हम्म, थोड़ा थिकनेस कम कर लेते हैं, Intangible asset, sir intangible assets जो होगा आपको दिखाया था ना पीछे, कितने का, देखिए यहाँ पे था डेढ़ लाख और कैंसिल कर दिया था पाँच का, तो 145, तो 145 क्लियर। आगे चलते हैं, और क्या है, वो तो कैंसिल ही हो गया। कब, देखो पीसी के टाइम पे ही कैंसिल कर बैठे थे हम, कि इन्वेस्टमेंट हमारा कॉमन आ रहा था, उसको हमने क्या कर दिया था पीसी के टाइम पे। अच्छा दो लाख का था इन्वेस्टमेंट, जिसमें से पिचानवे हजार कैंसिल हो गया, तो कितने का बच गया, एक लाख। जनरल एंट्री में देख लेते हैं, ज़्यादा कंफ्यूजन हो ना तो जनरल एंट्री ये रहा, हमारा इन्वेस्टमेंट पिचानवे का कम हुआ है, दो लाख में से पिचानवे का कम हो गया तो एक लाख पाँच का बच गया, तो आ जाएगा हमारा C part non current investment कितने का, एक लाख पाँच हजार। बताइए कोई डाउट? ठीक है, इसके बाद और क्या है, करंट एसेट्स, थोड़ा इसे ऊपर करते हैं ताकि विजुअल हो, बाकी मैं पीडीएफ में कवर कर लूँगा इसको। चलिए अब करंट एसेट्स पे आ जाते हैं। करंट एसेट्स की अगर हम बात करें तो करंट एसेट्स हमारा आएगा सेकंड पॉइंट, और थिकनेस अगेन बढ़ा लेते हैं। करंट एसेट्स, करंट एसेट्स में क्या क्या है बताइए, इन्वेंट्री, ए पॉइंट आएगा इन्वेंट्री, और ए पॉइंट इन्वेंट्री की हम बात करें तो कितने होंगे, इन्वेंट्री क्या होगा बताओ, एक लाख पिचासी हजार रुपए, एक लाख पिचासी हजार। तो हमें दोनों इन्वेंट्री चेक करना है ना, दूसरे के भी और अपने भी। तो देखो यहाँ इन्वेंट्री का नोट बनाना चाहो तो इन्वेंट्री का बना लीजिए, नोट नंबर चार है, ठीक है, नोट नंबर, नोट नंबर चार इन्वेंट्री। सर इन्वेंट्री हमारी कंपनी का कितना है, एक लाख, उसकी कंपनी का कितना खरीदा, जनरल एंट्री में देखिए, उसकी कंपनी का इन्वेंट्री हम लेके बैठे हैं पिचासी, तो यही जुड़ेगा, तो एटी फाइव, तो टोटल हो गया वन एटी फाइव, और ये नोट नंबर चार में आ गया वन एटी फाइव। देखो मैं अगेन कह रहा हूँ, यहाँ पे मैंने नोट का कोई सिस्टमेटिक फॉर्मेटिक पे ध्यान नहीं दे रहा मैं, क्योंकि बैलेंस शीट की फॉर्मेटिंग फाइनल अकाउंट में कर रखी है। यहाँ पे सिर्फ मेरा मुद्दा ये है, मेन कॉन्सेप्ट ये है, आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए और बैलेंस शीट की किस अमाउंट को किस तरीके से एडजस्टमेंट किया जाए, बस ये पर्पस है मेरा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, और किस पे चलेंगे, डेटर पे।
Debtor B part trade receivable जिसे बोलते हैं, है ना। ट्रेड रिसीवेबल में क्या क्या है यहीं लिख देता हूं। मेरी कंपनी का तीन लाख और दूसरी कंपनी का देखोगे आप तो दूसरी कंपनी का डेटर था एक लाख सत्ताईस हजार और कुछ कैंसिल भी हुआ पांच हजार का, तो एक सत्ताईस पाँच सौ में से पांच हजार घटा देंगे तो एक लाख बाईस हजार पाँच सौ। समझ में आ रहा है ये? एक बाईस पाँच सौ, तो टोटल हो गया तीन लाख चार लाख बाईस हजार पाँच सौ। आगे पॉइंट पे चलते हैं हम। और क्या है? कैश का बैलेंस। कैश का हमारी कंपनी का बैलेंस, तो हमारी कंपनी का बैलेंस क्या है बैलेंस शीट में देखिए आपके पास है तो तीस हजार, और उसकी कंपनी का भी कुछ ले लिया था। उसकी कंपनी का अगर आप देखते हो तो कितने ले लिए थे मैंने, ये रहा, लास्ट में करा था ना बीस। एक बच्चे का डाउट आया सर यहाँ पे तीस क्यों लिया आपने जब बीस था तो? तो उसका डाउट का जवाब ये है कि सर ये वाला जो बीस था ना वो ये वाला बीस है, ये वाला हमने डिस्चार्ज करते टाइम पे लास्ट क्लास में समझाया था, ये बैलेंसिंग फिगर निकला था। ये वो वाला कैश नहीं है जो कि सेलर कंपनी के बैलेंस शीट में है, ये वो वाला कैश है जो बायर कंपनी अपने पॉकेट से उसको देगा। दोनों में फर्क है वो। तो चलिए, तो टोटल आ गया हमारा कैश की बात करें तो बीस हजार ये। अब देखिए तीस हजार हमारे पास है, बीस हजार उसका खरीदा और अपने पॉकेट से दिया भी, कितने दिए? तीस हजार रुपए दिए थे पॉकेट से। सर कौन से वाला पॉकेट से दिया? पेमेंट कर रहे हैं ना उसको, तो टोटल क्या आ जाएगा? बीस हजार आ गया, ठीक है। और क्या है? D part other current assets, ये कितना है? मेरी कंपनी का दो बीस, दो तीस है मेरी कंपनी का, मेरी कंपनी का है टू पॉइंट थ्री लाख और उसकी कंपनी का पचास। देख लो जनरल एंट्री में, उसकी कंपनी का बयालीस पाँच सौ है, देखो गलत मत बताओ, बयालीस पाँच सौ। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे आ नहीं रहा, मैं इधर करके दिखा देता हूँ, ठीक है। तो other current asset, other current assets है, तो यहाँ पे लेके आते हैं। अदर करंट एसेट्स में हमारी कंपनी का है कितने? दो लाख तीस हजार और प्लस उसका एक लाख सिर्फ बयालीस पाँच सौ, तो कितने आ गए? दो लाख बहत्तर हजार पाँच सौ जी। तो यहाँ पे मैं डायरेक्टली लिख रहा हूँ दो लाख अब असली परीक्षा अब है टोटल में। अब टोटल हमें इसका करते हैं पहले, इक्कीस लाख अस्सी हजार। सेम इसका टोटल करो, हैं दस हजार गायब। अच्छा हाँ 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 हाँ, एक मैं पॉइंट बताना भूल गया, इसके अंदर स्टैचुरी रिजर्व के अंदर भी पॉइंट आ जाएगा, क्योंकि हमने एंट्री क्या करा है, बायर ने करा है, बायर ने एंट्री करा है amalgamation एडजस्टमेंट। स्टैचुरी रिजर्व तो हमारे पास आ गया, लेकिन amalgamation एडजस्टमेंट तो पेंडिंग रह गया, तो उसको हम एसेट्स में लेके चलते हैं। तो एसेट्स में कहाँ लेके चलेंगे सर, बताओ कहाँ लेके चलेंगे? Other non current asset D में, अदर नॉन करंट एसेट, और ये दस हजार, और ये टोटल आ जाएगा इक्कीस लाख अस्सी हजार रुपए टोटल आ गया। तो ये पूरा का पूरा था हमारा क्वेश्चन। और अब देखा जाए तो इस क्वेश्चन के बाद जो मैंने होमवर्क में दिया था, आगे के दो तीन क्वेश्चन अभी और दे देता हूँ, वो भी हो जाएगा। अब जिस जिसका डाउट है वो देख लेते हैं। पूरा पीडीएफ जो है वो स्टोर के अंदर डल जाएगा, आपको नोटिंग की टेंशन नहीं लेना कि ये रहता है वो रहता है, मैं पूरा अभी डाल दूंगा।